Economics online class YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में हम हरियाणा बोर्ड कक्षा 12 बिजनेस स्टडीज़ के क्वेश्चन पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए अपना वीडियो है वो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक से बीस हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे, तो सबसे पहले इन्हीं का सॉल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, वैज्ञानिक प्रबंध के जन्मदाता डैश हैं। Who is the father of scientific management? तो इसका जवाब है F W Taylor. Question number दो, निम्न में से कौन सा नियोजन का प्रकार नहीं है? नियम, कार्यविधि, प्रोग्राम, रूल्स एंड प्रोसीजर, ये तीनों ही प्लानिंग का ही पार्ट होते हैं। जो उत्पाद है वो हमारा नियोजन का प्रकार नहीं होता। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर तीन, समूह परंपराएं किस संगठन ढांचे में होती है? तो इसका सही जवाब है अनौपचारिक संगठन। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से नियुक्तिकरण का तत्व कौन सा है? तो भर्ती नियुक्तिकरण में, रिक्रूटमेंट में आती है, स्टाफिंग में आती है, चयन, प्रशिक्षण, ये तीनों ही आते हैं। तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर पांच, निम्न में से संदेश वाहन का माध्यम कौन सा है? मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन। तो मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है वो रिटर्न भी हो सकता है, वर्बल भी हो सकता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, लिखित एवं मौखिक। क्वेश्चन नंबर छह, ये पैकिंग का एक क्वेश्चन हमारा जो सैंपल पेपर है उसमें भी आया था। शेविंग क्रीम ट्यूब निम्न में से किसका उदाहरण है? भाई ट्यूब में जो शेविंग क्रीम है वो किस चीज का उदाहरण है? तो जिसमें प्रोडक्ट हमारा रखा जाता है वो हमारी कहलाती है प्राथमिक पैकिंग। इस ट्यूब के का जो गत्ते का जो कवर होता है उसे हम बोलते हैं द्वितीय पैकिंग। और ऐसी 50-60 ट्यूब के डब्बों को जब हम ट्रांसपोर्ट में भेजने के लिए एक बड़े कार्टून के गत्ते में रखते हैं तो वो कहलाती है हमारी परिवहन पैकेजिंग। क्वेश्चन नंबर सात, चालू संपत्तियों तथा चालू दायित्वों के अंतर को कहते हैं शुद्ध कार्यशील पूंजी। आगे हमारे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रबंध है वो व्यापक है। तो ये कथन हमारा बिल्कुल सही है। वित्तीय के साथ साथ गैर वित्तीय संस्थानों को भी प्रबंध की आवश्यकता होती है। प्रबंध की आवश्यकता है वो हर तरह के संस्थान को होती है, इसलिए ये कथन भी सही है। तो हम सही जवाब देंगे ऑप्शन डी, दोनों कथन सत्य हैं और कथन दो को कथन एक से निष्कर्ष लिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, चयन किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो जो चयन है वो हमारी नकारात्मक प्रक्रिया है, क्योंकि चयन में हम सेलेक्ट तो एक कैंडिडेट को करते हैं जबकि दस को हम रिजेक्ट करते हैं, तो इसलिए ये नकारात्मक प्रक्रिया। क्वेश्चन नंबर दस, नियंत्रण व्यक्तियों से संबंधित है। बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी इस सवाल का जवाब है वो कमेंट में देंगे और इस सवाल का सही जवाब है हम भी आपको कमेंट में प्रोवाइड करवा देंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वस्तु निर्माण का विचार आते ही डैश प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। विपणन यानी मार्केटिंग जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है। मार्केटिंग की प्रक्रिया वस्तु निर्माण के बाजार से लेके उपभोक्ता तक वस्तु बेचने और बेचने के बाद जो आफ्टर सेल सर्विस होती है उन सबको विपणन में, मार्केटिंग में शामिल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह, हमारे फिर से अजर्शन और स्टेटमेंट वाला। कथन एक, व्यक्तिगत बिक्री यानी जिसमें जो सेलर और बायर बिल्कुल आमने सामने बैठते हैं, विपणन के लिए एक अत्यधिक प्रभावी और व्यक्तिकृत दृष्टिकोण है जिसमें बिक्री प्रतिनिधि और संभावित ग्राहकों के बीच में सीधा संपर्क शामिल होता है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग में बायर और जो सेलर हैं वो आमने सामने बैठकर बात करते हैं। कथन दो, व्यक्तिगत बिक्री ग्राहकों के साथ सार्थक संबंध स्थापित करने और बिक्री संदेश को व्यक्तिगत जरूरतों के अनुरूप बनाने का एक अनूठा लाभ प्रदान करती है। यानी कि जो हमारा बिक्री का जो प्रपोजल है हम उसको सामने वाले की नीड के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। जनसंचार चैनलों के विपरीत व्यक्तिगत बिक्री वास्तविक समय की प्रतिक्रिया की अनुमति देती है। तो कहने का मतलब जैसे हम टीवी पर ऐड दिखाए तो हमने सामने वाले का फीडबैक नहीं पता चलता, परंतु डायरेक्ट सेलिंग में हमें साम हम रियल टाइम में अपनी जो रिस्पॉन्स है उसको चेंज कर सकते हैं, जिससे बिक्रीकर्ताओं को चिंताओं को दूर करने, विश्वास बनाने और ग्राहक की प्रतिक्रियाओं के आधार पर अपने दृष्टिकोण को अनुकूलित करने में सक्षम बनाया जाता है। तो ये बात भी सही है, कथन तो हमारा ये भी सही है। तो दोनों कथन सही हैं और ये इसके सही एक्सप्लेनेशन कर रहा है। तो हम इसका जवाब देंगे ऑप्शन डी, दोनों कथन सत्य हैं और कथन दो को एक से निष्कर्ष में लिया गया है। क्वेश्चन नंबर तेरह बहुत ही आसान, ग्राहक बाजार का क्या होता है? राजा होता है। प्रबंध के चौदह सिद्धांत किसने दिए थे? तो इसका जवाब है हेनरी फेयोल ने। प्रबंध एक यथार्थ विज्ञान है, बिल्कुल सही बात है। यथार्थ विज्ञान इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि प्रबंध में मनुष्य का व्यवहार, घटनाओं, पर्यावरण, इन सबको शामिल किया जाता है। नियोजन एक मानसिक अभ्यास है, मेंटल एक्सरसाइज है, बिल्कुल सही बात है ये, क्योंकि हम दिमाग में ही मतलब नियोजन करते हैं, प्लानिंग करते हैं with the help of brain.
भर्ती एक डैश प्रक्रिया है, तो भर्ती एक सकारात्मक प्रक्रिया है, क्योंकि भर्ती के टाइम जब हम आवेदन मंगवाते हैं तो हम सभी आवेदनों को स्वीकार करते हैं, किसी को रिजेक्ट नहीं करते, तो इसलिए रिक्रूटमेंट है एक सकारात्मक प्रक्रिया है। क्वेश्चन नंबर अठारह, विपणन विचार, क्वेश्चन नंबर अठारह, डैश विपणन विचारधारा उपभोक्ता कल्याण पर जोर देती है, तो इसे हम बोलेंगे सामाजिक विपणन, इंग्लिश में इसे बोला जाता है सोसाइटल मार्केटिंग। विपणन मिश्रण कितने प्रकार का होता है? ये चार प्रकार का होता है, जिन्हें हम चार पी के नाम से जानते हैं। ये चार पी हैं product, price, place and promotion. उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम इन क्षेत्रों पर लागू होता है, निजी पर लागू होता है, सार्वजनिक पर भी लागू होता है, सहकारी पर भी लागू होता है। तो सही जवाब है हमारा उपरोक्त सभी। तो ये थे हमारे एमसीक्यू के जवाब। अब हम आगे तीन नंबर वाले और बाकी क्वेश्चनों के आंसर है, एक कहते हैं ना आदर्श आंसर आप लोगों को बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 21, व्यावसायिक वातावरण की तीन विशेषताओं का वर्णन करें कि एक तो ये जैसे गतिशील प्रकृति का होता है, लगातार बदलता रहता है, इसके अलावा इसमें अनिश्चितता होती है, और तीसरा इसमें हम लिख सकते हैं कि ये काफ़ी जटिल होता है। क्वेश्चन नंबर 22, नियोजन की प्रक्रिया को संक्षेप में लिखिए। तो यहाँ पर हम शॉर्ट में नियोजन के सारे जो स्टेप हैं वो हम मेंशन कर देंगे। तो नियोजन के कौन-कौन से स्टेप हैं? सबसे पहला होता है जैसे हमारा उद्देश्य निर्धारित करना, उसके बाद योजना बनाना, तीसरा है हमारा विकल्पों पर विचार करना यानी वैकल्पिक रास्ते, चौथे नंबर पर हम सभी विकल्पों का मूल्यांकन करते हैं कि भाई इसमें ये फायदा होगा, उसमें ये फायदा होगा। पांचवें नंबर पर हम जो सबसे बेस्ट जो विकल्प होता है, सर्वोत्तम विकल्प का चयन करते हैं। इसके बाद विकल्प को लागू करके आगे की अनुवर्ती कार्यवाही करते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है, नियंत्रण की कोई तीन सीमाएं बताइए। तो नियंत्रण की तीन सीमाएं क्या-क्या हैं? तो इसमें हम लिख सकते हैं मानक स्थापित करने में कठिनाई, दूसरा है बाहरी कारकों पर हमारा कोई जोर नहीं चलता, इसके अलावा हम नियंत्रण में कर्मचारियों का विरोध। चौथे नंबर पर हम इसमें मेंशन कर सकते हैं ये एक महंगी प्रक्रिया है। इसके अथवा में है नियंत्रण और नियोजन के बीच घनिष्ठ और विपरीत संबंध है। बिल्कुल सही बात है ये, क्यों नियंत्रण और नियोजन एक दूसरे से जुड़े भी हुए हैं और ये एक दूसरे से उल्टे भी होते हैं। जुड़े हुए कैसे हैं? क्योंकि नियोजन के आधार पर ही हम नियंत्रण करते हैं और आगे नियंत्रण के आधार पर ही हम नियोजन करते हैं सेकेंड राउंड में। विपरीत कैसे हैं? जो नियोजन है वो होता है आगे की ओर देखना, जबकि नियंत्रण कहलाता है पीछे की ओर देखना।
इसके अलावा हम इसमें एक दो पॉइंट और भी ऐड कर सकते हैं कि नियोजन में जो टारगेट सेट किए जाते हैं उन्हें हम नियंत्रण के द्वारा ही प्राप्त कर सकते हैं। अतः नियंत्रण और नियोजन में घनिष्ठ संबंध है। इसके अलावा विपरीत संबंध कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि भी जो नियोजन है वो एक सोचने की प्रक्रिया है, जबकि नियंत्रण है उसमें एक करने की प्रक्रिया। नियोजन में क्या और कैसे करना है ये क्वेश्चन होता है, जबकि नियंत्रण में उसको उसके ऊपर मूल्यांकन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 24, विक्रय संवर्धन के ग्राहकों के होने वाले तीन महत्व बताओ। भी जो हम सेल्स प्रमोशन करते हैं, प्रमोशन एक्टिविटीज करते हैं, उसे कस्टमर को क्या फायदा होता है? तो इसमें हम लिख सकते हैं उपभोक्ता को नए उत्पाद का ज्ञान होता है, उपभोक्ता को नए उत्पाद में रुचि प्राप्त होती है और उस वस्तु के नए जो ग्राहक हैं वो भी उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा कंपनी से जुड़ाव महसूस करता है उपभोक्ता, भावी ग्राहकों का निर्माण, ये हमारे तीसरे पॉइंट में इंक्लूड हो सकता है। विज्ञापन के लिए भुगतान करना लाभदायक है, अपने उत्तर के समर्थन में कारण लिखिए। तो ये स्टेटमेंट कह रहा है कि यदि कोई कंपनी एडवर्टाइजमेंट करती है, उस पर पैसा खर्च करती है, तो उससे उस खर्चे गए पैसे के मुकाबले विज्ञापन पर जो पैसा खर्च किया उसके मुकाबले काफ़ी लाभ प्राप्त होते। तो ये कथन बिल्कुल सही है, क्योंकि विज्ञापन पर जब कोई कंपनी अपना खर्च करती है तो उसे एक काफ़ी मात्रा में नए ग्राहक है वो प्राप्त होते हैं। तो इसको हम ये क्या पॉइंट हम इसमें लिख सकते हैं, कारण वही जो ऊपर वाले पॉइंट से मिलते जुलते कि भी जो नए ग्राहकों का निर्माण होता है, इसमें भावी ग्राहकों की तलाश होती है। दूसरा, उनके उपभोक्ताओं के ज्ञान में वृद्धि होती है, उन्हें नए उत्पाद की जानकारी प्राप्त होती है। साथ के साथ उपभोक्ता को बाजार में भाई किन किन चीज़ों का चलन है उसके बारे में शिक्षा मिलती है। विज्ञापन करने से जो विज्ञापन इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं उन्हें रोजगार भी प्राप्त होता है। इस तरीके के पॉइंट करके हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। अब है हमारे चार चार नंबर वाले प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 25, प्रबंध के किन्हीं चार कार्यों का वर्णन करें। तो प्रबंध के कार्यों में हम सबसे पहले शामिल करते हैं नियोजन को, उसके बाद होता है हमारा संगठन, तीसरे नंबर पर होता है हमारा नियुक्तिकरण या स्टाफिंग, चौथे नंबर पर हम लिख सकते हैं इसमें निर्देशन, और पांचवें नंबर पर होता है हमारा नियंत्रण। कहीं कहीं आपको ये एक बीच में एक कारण और भी मिल सकता है जिसे हम जानते हैं समन्वय के नाम से। तो इनके बारे में हम थोड़ी थोड़ी व्याख्या करके इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 26, नियोजन की कोई चार विशेषताओं का वर्णन करें। तो नियोजन के चार विशेषताएं, सबसे पहला तो ये लक्ष्य उन्मुखी प्रक्रिया होती है, यानी ये टारगेट ओरिएंटेड प्रोसेस होती है, यानी इसमें टारगेट सेट किए जाते हैं। इसके अलावा ये प्रबंध का एक प्राथमिक कार्य है और इसमें हम ऐड कर सकते हैं कि नियोजन एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। और भी इसमें हम लिख सकते हैं कि नियोजन है वो भविष्य की ओर देखना होता है। ये एक मानसिक प्रक्रिया, ये एमसीक्यू में भी आया था, मानसिक प्रक्रिया है। तो ये चार पांच पॉइंट लिख के हम इसका आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, अधिकार अंतरण के कोई चार महत्व बताइए। तो इसके क्या क्या फायदे होते हैं देख सकते हैं। कर्मचारियों के मनोबल में वृद्धि। दूसरा हम लिख सकते हैं समन्वय है, जो प्रबंध और कर्मचारियों के बीच में जो समन्वय है वो बेहतर होता है। और इसमें हम लिख सकते हैं जो प्रबंध है वो प्रभावी हो जाता है। चौथी इसमें हेडिंग हम मिल सकते हैं कि जो कर्मचारी होते हैं उनको अभिप्रेरणा मिलती है। और भी इसमें एक दो पॉइंट हम लिख सकते हैं कि भी कर्मचारियों की जो ट्रेनिंग है वो भी साथ साथ चलती रहती है। अधिकारियों का जो कार्यभार है उसमें भी कमी होती है, कार्यभार में कमी। क्वेश्चन नंबर 28, नियंत्रण और नियोजन के बीच घनिष्ठ और विपरीत संबंध है। तो इस प्रश्न का जवाब हम ऑलरेडी ऊपर दे चुके हैं, ये रिपीटेशन हो गया। क्वेश्चन नंबर 29, किसी संगठन में वित्तीय व्यवस्था निर्णय को प्रभावित करने वाले चार घटकों या चार कारकों का वर्णन करो। ऐसे कौन-कौन से कारक होते हैं जिनकी वजह से किसी कंपनी का, किसी संगठन की जो वित्तीय व्यवस्था है वो डिपेंड करती है। तो इसके चार घटकों में हम लिख सकते हैं कंपनी का जो कैश फ्लो है वो कैसा है। दूसरे नंबर पर हम इसमें मेंशन कर सकते हैं कि लागत, कि भी जो कंपनी का जो प्रोडक्ट उसकी लागत कितनी आती है, जोखिम सहन करने की क्षमता कितनी है। अगर जोखिम सहन करने की क्षमता ज़्यादा होगी, ज़्यादा रखने चाहते हैं तो वित्तीय व्यवस्था हमें ज़्यादा करनी पड़ेगी। इसके अलावा हम लिख सकते हैं इसमें आर ओ आई यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की मात्रा कितनी है। और इसमें हम ले लिख सकते हैं कि कानूनी वातावरण है वो देश में कैसा चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग भी प्रबंध की जो इसमें जो वित्तीय व्यवस्था है वो डिपेंड करती है। एक इसमें हम पॉइंट ऐड कर सकते हैं, जो मार्केट है, बाजार है, बाजार के हालात है वो कैसे, शेयर मार्केट है, पूंजी बाजार है, बाजार कैसे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा। ये केवल आपको एक आइडिया सा दिया जा रहा है कि आप इन क्वेश्चनों के जवाब हैं वो कैसे लिख सकते हैं। बाकी ये जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है इन सब का जवाब आप लोगों को पहले से ही बेहतर देना आता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, प्रबंध के सिद्धांतों के महत्व को संक्षेप में बताइए। जो भी प्रबंध के सिद्धांतों को यदि कोई कंपनी फॉलो करती है तो उसको क्या फायदा होगा, तो क्या कहाँ का महत्व है भाई? प्रबंधकों का मार्गदर्शन, जो कोई भी प्रबंधक होता है उन्हें प्रबंध के सिद्धांतों का पालन करना पड़ता है और उन्हीं से वो मार्गदर्शन प्राप्त करता है। प्रबंध के सिद्धांतों को अपनाकर जो रिसोर्सेज होते हैं उनका हम कुशल उपयोग कर सकते हैं। प्रबंध के सिद्धांतों से हम जो अपना प्रबंध है, अपनी जो मैनेजमेंट उसको इफेक्टिव बना सकते हैं। और इसमें हम मेंशन कर सकते हैं कि प्रबंध के सिद्धांत प्रबंध का आधार होते हैं। इसके अलावा प्रबंध के सिद्धांतों को अपनाकर हम जोखिम को कम कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें हम अनिश्चितता को भी ऐड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, उपभोक्ताओं के किन्हीं चार दायित्वों का की व्याख्या करिए। ये इस उपभोक्ता संरक्षण वाले पार्ट से हमारा अधिकार या दायित्व इस टाइप का प्रश्न है वो लगभग आ ही जाता है, तो इसको थोड़ा विशेष रूप से तैयार कर लेंगे। तो उपभोक्ता के चार दायित्व है। सबसे पहला है जागरूक हो बनना, कि एक उपभोक्ता को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना चाहिए, उसे प्रॉपर बिल या मेमो लेना चाहिए। तीसरा, उसे जो भ्रामक विज्ञापन होते हैं उनसे बचना चाहिए। इसके अलावा इसमें हम लिख सकते हैं कि एक उपभोक्ता को जो विभिन्न प्रकार के जो मानक होते हैं उनका उनको देखकर ही वस्तु खरीदनी चाहिए। जैसे बिजली की चीज़ें खरीदने के लिए आईएससी मार्का या खाने पीने की चीज़ें के लिए एग मार्क देखकर ही ऐसा लेना चाहिए। इसके अलावा उसे जो उपभोक्ता के जो समूह है वो बनाने चाहिए। ये और भी इसमें हम लिख सकते हैं कि उपभोक्ता को जो कोई भी वस्तु लेने से पहले उसका लेबल वगैरह है वो प्रॉपर पढ़ लेना लेना चाहिए। इसके अथवा में है उपभोक्ता के दृष्टिकोण से उपभोक्ता संरक्षण का महत्व को स्पष्ट करें। यानी उपभोक्ता यानी खुद को एक उपभोक्ता मानकर ये बताइए कि आपको संरक्षण की क्यों आवश्यकता होती है। तो इसमें हम लिख सकते हैं कि जो उपभोक्ता है वो अज्ञान होते हैं, कि उपभोक्ता को सारी बातों का पता नहीं चलता। कंपनियां भी मतलब उपभोक्ता की सारी बातें नहीं बताती, तो इसलिए उपभोक्ता के हितों की रक्षा के लिए उसका संरक्षण करना आवश्यक है। इसमें हमें लिख सकते हैं जो उत्पादक हैं वो शोषणकारी प्रवृत्ति के होते हैं, तो उत्पादकों का जो शोषण से बचने के लिए इसकी आवश्यकता होती है। उपभोक्ता है वो संगठित नहीं होता।
वो क्योंकि किसी वस्तु के उपभोक्ता अलग-अलग होते हैं तो उनका आपस में कोई यूनियन वगैरह नहीं होती, तो वो जो उत्पादक है उसको एक तरह से शोषण कर लेते हैं। इसके अलावा जो उपभोक्ता को भ्रामक विज्ञापन दिखाकर उसका शोषण किया जाता है, तो उससे बचने के लिए भी संरक्षण का महत्व है। तो इसमें इस तरीके की बातें लिख के इसका जवाब दे सकते हैं। अब आते हैं हमारे इस क्वेश्चन के पेपर के लास्ट पार्ट, जिसमें छः छः नंबर वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, हेनरी फ्योल के किन्हीं छह सिद्धांतों का वर्णन किए। तो हेनरी फ्योल ने चौदह सिद्धांतों का वर्णन किया था, तो हम इनमें से किन्हीं छः सात का वर्णन कर सकते हैं। इसमें हम लिख सकते हैं सबसे पहले कार्य विभाजन, कर्मचारियों का उचित कार्य विभाजन होना चाहिए, अधिकार और उत्तरदायित्व स्पष्ट होने चाहिए। तीसरे में हम लिख सकते हैं कि कंपनी में अनुशासन होना चाहिए, कर्मचारियों में अनुशासन की भावना होनी चाहिए, आदेश की एकता, निर्देश की एकता। काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन बनता है ये, कई बार इनमें अंतर भी आ जाता है, भाई आदेश की एकता और निर्देश की एकता में अंतर बताइए। इसके अलावा इसमें हम लिख सकते हैं केंद्रीयकरण और विकेंद्रीयकरण की उपयुक्त मात्रा होनी चाहिए। इसके अलावा इसमें पारिश्रमिक, जो कर्मचारियों का पारिश्रमिक है वो उचित होना चाहिए। एक और होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट, सोपान श्रृंखला, स्केलर चेन बोलते हैं जिसे हम, और समता होनी चाहिए। इसके अलावा और इसमें हम ऐड कर सकते हैं सहयोग की भावना होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, औपचारिक तथा अनौपचारिक संगठन में छह अंतर बताइए। तो हम औपचारिक और अनौपचारिक में अंतर ऐसे बीच में लाइन करके कर सकते हैं, औपचारिक और अनौपचारिक। तो पहला अंतर हम लिख सकते हैं इनके अर्थ का कि भी औपचारिक संगठन वह संगठन होता है जो संस्था के नियमों के अकॉर्डिंग बनाया जाता है, जबकि अनौपचारिक संगठन है जो पारस्परिक व्यवहार के आधार पर बनता है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर हम इसमें लिख सकते हैं कि औपचारिक संगठन के जो नियम हैं और जो रेगुलेशन, रूल एंड रेगुलेशन है वो फिक्स होते हैं, जबकि अनौपचारिक में फिक्स नहीं होते। तीसरे नंबर पर हम इसमें लिख सकते हैं कि इसमें जो कर्तव्य है, जो अधिकार है, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अथॉरिटी है, वो डिफाइन होती है, वेल डिफाइन होती है, जबकि इसमें ऐसा कुछ नहीं होता। चौथा इसमें हम लिख सकते हैं औपचारिक संगठन है सामान्यतः कठोर प्रवृत्ति का होता है, जबकि ये उदार प्रवृत्ति का होता है। औपचारिक संगठन से जो फायदे होते हैं वो क्या होता है, जैसे कर्मचारी को वेतन मिलता है, जबकि इसमें कर्मचारियों को जो दोस्ती है, सहयोग है, वो मिलता है। औपचारिक संगठन है वो स्थायी प्रकृति का होता है, भाई जो मैनेजर है वो कर्मचारी के बीच में जो रिश्ता है, जो संगठन है, वो वैसा ही रहता है, जबकि अनौपचारिक संगठन समय के अकॉर्डिंग बदलता रहता है। भाई नए दोस्त हैं वो जुड़ते रहते हैं, पुराने दोस्त हैं वो हट जाते हैं। इस तरीके से हम इसमें अंतर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, एक कंपनी के पूंजी ढांचे को निर्धारित करने वाले किन्हीं छह घटकों का वर्णन कीजिए। सबसे पहले तो हम इसमें पूंजी ढांचे को डिफाइन करेंगे। भाई पूंजी ढांचा क्या होता है? भाई किसी कंपनी की जो पूंजी में भाई जो समता अंश है, पूर्वाधिकार अंश है, डिबेंचर है, लोन है, वो कितनी कितनी मात्रा में होंगे, इसे ही कैपिटल स्ट्रक्चर या पूंजी ढांचा कहा जाता है। अब इसको प्रभावित करने वाले छह घटक या कारक कौन कौन से हैं, इसमें हम लिख सकते हैं व्यवसाय की प्रकृति कैसी है। यदि व्यवसाय मौसमी है तो पूंजी का ढांचा अलग होगा, अगर व्यवसाय रेगुलर है तो वो अलग होगा। इसमें हम लिख सकते हैं उत्पादन का पैमाना, अगर कंपनी बड़े स्केल पर पेमेंट उत्पादन करती है तो ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता होगी। इसके अलावा तकनीक, यदि तकनीक ऐसी है जटिल है जिसके लिए महंगी मशीनों की आवश्यकता होती है तो उसे पूंजी अधिक मात्रा में चाहिएगी। इसके अलावा हम इसमें लिख लिख सकते हैं विविधीकरण, किसी कंपनी है वो कितने प्रकार के प्रोडक्ट है वो बनाती है, ज़्यादा प्रोडक्ट बनाती है तो पूंजी ढांचा भी उसका बड़ा होगा। छठा हमें लिख लिख सकते हैं इसमें विकास की संभावना, वृद्धि की संभावना, विकास की संभावना। यदि भविष्य में भाई विकास करने का प्लान है कंपनी का तो उसे पूंजी अपनी बढ़ानी पड़ेगी। और इसमें हम लिख सकते हैं प्रतिद्वंदिता कितनी है, बाजार में प्रतिद्वंदिता कितनी है, तो उसके अकॉर्डिंग भी पूंजी हमें कम या ज़्यादा चाहिए। तो इस तरीके से इसमें हम आंसर जैसे इसके अथवा में है कार्यशील पूंजी से आपका क्या अभिप्राय है, कंपनी की कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को निर्धारित करने वाले के चार घटक बताइए। तो सबसे पहले हम कार्यशील पूंजी को डिफाइन करेंगे कि भी एक व्यवसाय को अपनी जो दैनिक प्रतिदिन की गतिविधियों के संचालन के लिए जिस पूंजी की आवश्यकता होती है उसे कार्यशील पूंजी कहते हैं। इसका फार्मूला होता है हमारा working capital equals to current assets minus current liability, और इसकी परिभाषा देकर हम इसका अर्थ बता देंगे। अब इसकी आवश्यकता को निर्धारित करने वाले घटक, तो घटक लगभग मिलते जुलते ही हैं, ज़्यादा अंतर नहीं है। कि जैसे व्यवसाय की प्रकृति, ये भी हो जाएगा। यदि व्यवसाय ऐसा है जिसमें कैश का फ्लो प्रॉपर बना रहता है तो हमें कम वर्किंग कैपिटल की आवश्यकता होगी, और यदि कैश कई कई दिन बाद आता है तो हमें ज़्यादा कार्यशील पूंजी की आवश्यकता होगी। उत्पादन का स्तर, ये भी दोनों में कॉमन है। इसके अलावा हम इसमें लिख सकते हैं व्यवसायिक चक्र, ट्रेड साइकिल, कि भी आज जो माल बिका वो कितने दिन बाद बिकता है, कितने दिन बाद उसकी पेमेंट आती है, तो उसे व्यापार चक्र बोलते हैं। अगर ये बड़ा होगा तो ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए। चौथा पॉइंट हम इसमें लिख सकते हैं मौसमी कारक। अगर कोई वैसा ऐसा है जिसके लिए जो कच्चा माल पूरे साल उपलब्ध है तो हमारा कम पूंजी में काम चल जाएगा, जबकि कच्चा माल यदि स्पेसिफिक उसमें टाइम में मिलता है तो हमें पूरे साल के लिए कच्चा माल स्टोर करके रखना पड़ेगा, हमें कार्यशील पूंजी की आवश्यकता अधिक होगी। और इसमें हम लिख सकते हैं उत्पादन चक्र कितना बड़ा है, इसके अलावा हम इसमें लिख सकते हैं उधार सीमा है कितनी है, यदि हमें ज़्यादा मात्रा में उधार मिल जाता है तो हम कम पूंजी से भी काम चला सकते हैं। तो इस तरीके से छः सात पॉइंट लिख हम इसमें मेंशन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस और लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का, विपणन किसे कहते हैं, इसके चार कार्यों का संक्षिप्त में वर्णन करें। तो शुरू में हमने ही पढ़ी थी कि वस्तु के निर्माण के विचार से आते ही उपभोक्ता तक वो वस्तु बेचने और उस वस्तु को बेचने के बाद उपभोक्ता जो आफ्टर सेल सर्विस होती है उन सब की उन क्रियाओं को विपणन में शामिल किया जाता है। तो इसके चार कार्य कौन कौन से हैं, विपणन में हम क्या क्या कार्य करते हैं। सबसे पहले जो बाजार की जो सूचनाएं होती हैं बाजार से संबंधित बाजार सूचनाओं का संग्रह करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम अपना प्रोडक्ट बनाते हैं और उसको मार्केट में लॉन्च करते हैं। उसके सेकंड पे हम लिख सकते हैं कि भाई विपणन नियोजन, कि हम फिर हम मार्केटिंग की योजना बनाते हैं। तीसरे नंबर पर हम लिख सकते हैं जो उत्पाद का जो डिज़ाइन होता है वो वगैरह और पैकेजिंग है वो हम निर्धारित करते हैं। चौथे नंबर पर हम उसका परमापीकरण और ग्रेडिंग करते हैं प्रोडक्ट की। पांचवें कार्य में हम लिख सकते हैं उसका जो पैकिंग करते हैं और परिवहन करते हैं। छठे स्टेप में हम इसमें मेंशन कर सकते हैं कि उसकी जो ब्रांडिंग है वो निर्धारित की जाती है, वो ब्रांड इमेज बनाई जाती है। फिर उसको सातवें स्टेप में हम उसकी कीमत वगैरह निर्धारित करके उसको मार्केट में बेच देते हैं, उसका प्रमोशन करते हैं। और भी इसमें दो तीन बिंदु और होते हैं। लास्ट में हम नौवें नंबर पर उसका जो वास्तविक वितरण मतलब उपभोक्ता तक हम पहुंचाते हैं। और लास्ट में होता है हमारा, इसमें मेंशन कर सकते हैं हम उपभोक्ता सेवा केंद्र, कस्टमर सर्विस सेंटर। तो इस ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती। विज्ञापन की परिभाषा दीजिए और विज्ञापन की चार सीमाओं का वर्णन करें। तो विज्ञापन के हम डेफिनेशन देते हैं कि जो विज्ञापन है वो पेड सर्विस होती है, यानी कि किसी वस्तु को बेचने के लिए जो हम खर्चा करते हैं मार्केट में, उसका नाम करने के लिए जो हम पे करते हैं टीवी पर, अखबार में, उसे हम विज्ञापन कहते हैं। विज्ञापन की परिभाषा हम लिख देंगे और विज्ञापन की चार सीमाओं का वर्णन करें। विज्ञापन कहाँ काम नहीं करता, तो इसमें हम लिख सकते हैं उत्पाद की क्वालिटी। अगर उत्पाद है आपका बेकार है तो आप चाहे कितना ही विज्ञापन कर लो, उसका लाभ हमें प्राप्त नहीं होगा। दूसरा है जो वास्तविक उपभोक्ताओं तक पहुंच। अगर आप जिस चीज जिस उपभोक्ता के लिए वस्तु बना रहे हो उस तक वो विज्ञापन पहुंच ही नहीं रहा तो वो फेल हो जाएगा। तीसरा है अज्ञानता। ये आपका जो उपभोक्ता है वो अनपढ़ है और आप अखबार में ऐड निकाल रहे हैं तो इसका मतलब वो उसके लिए यूजलेस है। चौथा है उचित माध्यम का चुनाव। कई बार विज्ञापन करने के लिए हमें उचित माध्यम का चुनाव है वो करना काफ़ी कठिन हो जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे आज के लिए हम आज वर्तमान समय की बात करें तो टीवी बहुत कम देखते हैं और आप टीवी पर विज्ञापन के लिए आप बहुत ज़्यादा खर्च कर रहे हैं तो शायद उसका फ़ायदा हमें ना मिले। और इसमें एक दो बिंदु और हम इसमें ऐड कर कर सकते हैं कि जो विज्ञापन है एक महंगी प्रक्रिया है, बहुत खर्च होता है विज्ञापन पर। विज्ञापन डिजाइनिंग वगैरह में, विज्ञापन फिर जैसे अखबार में छपवाने या टीवी पर दिखाने, उसकी लागत भी बहुत ज़्यादा। तो इस तरीके से हम कुछ और पॉइंट इसमें ऐड करके ये क्वेश्चन है, पेपर है, वो सॉल्व कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा हरियाणा बोर्ड कक्षा बारह व्यवसायिक अध्ययन के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Economics online class YouTube channel से जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।